हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं इंटीग्रेशन एक्सरसाइज 7.2 का क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं क्या है। इंटीग्रेट द फंक्शन, हमें यहाँ पे दो फंक्शंस दे रखे हैं, क्वेश्चन नंबर 9 और 10 कवर करेंगे। इसमें हमें इनका इंटीग्रेशन फाइंड आउट करना है बाय मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन। तो क्या करेंगे यहाँ पे, पहले इंटीग्रेशन का sign four x plus two under root x square plus x plus one into d x, ये हो गया हमारा इंटीग्रेशन। अब बात आती है कौन से फंक्शन को पुट किया जाए। 99% मैंने बताया है, ट्रिक बता रखी है, रूट वाली टर्म को हम पुट करेंगे। रूट के अंदर क्या है हमारे पास, x square plus x plus one, इसको मान लिया हमने टी के इक्वल, लेट कर लेंगे यहाँ पे। इसका डिफ्रेंसिएशन करो बच्चों, एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन टू एक्स और एक्स का क्या हो जाएगा वन, और यहाँ पे क्या आ जाएगा d x is equal to d t, मतलब two x plus one d x is equal to क्या हो गया डी टी। क्यों हुआ देखो, एक्स स्क्वायर का किया टू एक्स, एक्स का होता है डी एक्स, फिर प्लस में एक्स का one is equal to d t के, तो two x plus one d x is equal to क्या आ गया मेरे पास डी टी। अब इस फंक्शन के अंदर नजर डालो बच्चों, हमारे पास क्या है four x plus two into d x है, तो इसको मैं कैसे ब्रेक करके लिख सकता हूं, एक बार नजर डालो यहाँ पे, two into two x plus one लिख सकता हूं, यानी टू कॉमन निकाल के, और under root x square plus x plus one into में डी एक्स। ये फंक्शन और ये फंक्शन सेम तो है हमारा। अब देखो two x plus one into d x किसके इक्वल है डी टी के, मतलब ये और ये, तो यहां पे क्या बन गया मेरा two as it is under root x square plus x plus one को हमने टी मानना था, और इंटू में two x plus one d x किसके इक्वल है डी टी के इक्वल। तो यहां पे क्या आ गया टू बाहर इंटीग्रेशन ऑफ टी की power one by two into d t, तो क्या आ गया टू बाहर टी की पावर वन बाई टू का टी की power three by two, upon में थ्री बाई टू करेंगे तो ऊपर क्या आ जाएगा two by three plus c, मतलब क्या आ गया फोर बाई थ्री टी की power three by two plus c आ गया। अब यहां पे क्या कर देना हमें लास्ट में बस टी की वैल्यू पुट कर देनी है, तो क्या बन गया हमारा answer four by three x square plus x plus one इसकी power three by two plus c, ये आंसर आ गया मेरा। समझ में आ गई बात, क्लियर है? क्वेश्चन नंबर 9 में कोई डाउट नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 10 क्या है। क्वेश्चन नंबर 10 के अंदर हमें क्या दे रखा है, integrate one by x minus under root x into में डी एक्स। ठीक है, इंटीग्रेशन का प्रोसीजर यही होता है, integration of this function with respect to x. अब इसके अंदर क्या पुट करें, करना क्या है इसके अंदर भी सिंपल सा काम है अपना, कुछ मॉडिफिकेशन करते हैं भाई पहले इसके अंदर क्या हो सकती है। देखो x को मैं क्या लिख सकता हूं बच्चों, integration of one by common वगैरह देख लो, अगर मान लो एक ही फंक्शन बन रहा है ना तो कॉमन निकलता मिलेगा कुछ। x को क्या लिख सकता हूं, root x into root x लिख सकता हूं या नहीं, और माइनस में रूट एक्स इंटू में डी एक्स, तो ये किसके इक्वल आ गया one by इंटीग्रेशन यहां से रूट एक्स कॉमन, अंदर क्या बच गया रूट एक्स माइनस वन और इंटू में d x। Under root x क्या कर लिया कॉमन, यहां पे रूट एक्स बच गया माइनस में वन इंटू डी एक्स। अब कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ गई इतनी बात। अब बिल्कुल आसान हो गया क्वेश्चन, पुट कर लो यहाँ पे, put under root x minus one को हम क्या कर लेते हैं, टी पुट कर लेते हैं। अंडर रूट एक्स का differentiation one by two root x, ये हो गया, वन का जीरो हो जाएगा, इंटू में d x is equal to किसके आ जाएगा मेरा डी टी के। अब मुझे चाहिए one by root x d x की वैल्यू, तो यहाँ पे टू एक्स्ट्रा आ रहा है, इसको इधर भेज दो भाई, तो d x by root x is equal to किसके हो जाएगा टू डी टी के। तो देखो d x by root x हमारा किसके इक्वल हो गया टू डी टी। तो देखो फंक्शन क्या बन गया, integration of one by under root x minus one को हमने टी मानना था, इन टू में d x by root x किसके इक्वल है टू डी टी के। क्लियर, टू बाहर ले लेंगे यहाँ पे, तो integration of d t by t और डी टी बाई टी का इंटीग्रेशन क्या हो गया टू इंटू लॉग टी और फिर प्लस में सी, और टी की वैल्यू क्या है ये रही, पुट कर दो two into log of under root x minus one plus में सी, ये आ गया मेरे पास आंसर। समझ में आ गया? थोड़े से डिफिकल्ट क्वेश्चन स्टार्ट हो गए हैं, थोड़ा थोड़ा लेवल इंक्रीज होता जाएगा। कोई दिक्कत लगे मुझसे पूछिए, अदरवाइज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you students for your love and support for Nexa classes. Thanks.